नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News. मैं हूं आपके साथ राजनंदिनी शर्मा। जम्मू कश्मीर में शोपियां जिले में आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ की बड़ी खबर सामने आई है। जानकारी के अनुसार शोपियां के बड़गाम के जैनपुरा इलाके में दो से तीन आतंकियों के छिपे होने की सूचना मिली। आतंकियों के होने की खबर मिलने के बाद पुलिस की टीम ने पूरे इलाके को घेर लिया है और तलाशी अभियान को शुरू कर दिया गया। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पुलिस ने पहले आतंकियों को आत्मसमर्पण करने को कहा। पुलिस ने कई बार कहने के बावजूद किसी भी आतंकी ने आत्मसमर्पण नहीं किया और पुलिसकर्मियों पर फायरिंग करना शुरू कर दिया। इसके बाद पुलिस ने भी इलाके को घेर कर फायरिंग का करारा जवाब दिया। आपको बता दें कि अनुच्छेद 370 हटने के बाद अब कश्मीर में काफी बदलाव दिख रहा है, जिसकी वजह से आतंकी अपने मंसूबों पर कामयाब नहीं हो पा रहे हैं और निराश होकर आम जनता को निशाना बना रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले 10 दिनों में ज्यादातर हमले प्रवासी मजदूरों और कश्मीरी पंडितों पर हुए। हालांकि कश्मीर में आतंकियों की जड़ को उखाड़ फेंकने के लिए पुलिस और सेना एक साथ अभियान चला रही है। ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।